छिंदवाड़ा के कलाकारों द्वारा अयोध्या के श्रीराम मंदिर की प्रतिकृति बनाई गई है। भोपाल के सोमवार को भवानी चौक में बांटेगी 1100 क्विंटल मिठाई। 22 जनवरी को अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम होने जा रहा है। पूरा देश उत्साहित है। इस कार्यक्रम को लेकर इसी कड़ी में राजधानी भोपाल में विभिन्न मंदिरों व देवालयों में स्वच्छता की जा रही है। इस दिन भगवान की श्री राम की पूजा अर्चना, अखंड रामायण पाठ, सुंदरकांड पाठ, राम स्तुति, रामधुन रैलियां व हनुमान चालीसा के पाठ होंगे। पूर्व महापौर आलोक शर्मा के नेतृत्व में भवानी चौक सोमवारा पर अनूठा आयोजन किया जा रहा है। यहाँ छिंदवाड़ा के कलाकारों द्वारा अयोध्या के श्री राम मंदिर की प्रतिकृति बनाई गई है। मंदिर को विशेष लाइटों व फूलों से सजाया गया है। आलोक शर्मा ने बताया है कि ये पहला अवसर है जब रामधुन के विभिन्न प्रकार की 11 क्विंटल मिठाइयाँ बनाई जा रही हैं। भगवान को भोग लगाने के बाद ये जनता में वितरित होगी। पुलिस बैंड के साथ सुंदरकांड का पाठ होगा। विदिशा से आ रही कलाकार द्वारा भगवान राम की स्तुति का गान होगा। इसके बाद संगीत में हनुमान चालीसा का पाठ होगा। इसमें गुफा मंदिर के एक सौ इक्यावन बटुक अपनी पारंपरिक वेशभूषा में सम्मिलित होंगे। पीले वस्त्र धारण किए मातृशक्ति बधाई गीत गाएगी। यह आयोजन संध्या काल में सात बजे प्रारंभ होकर पूरे देर रात तक चलेगा। सनातन को मानने वाले भक्तों में इतना उत्साह है कि जो भी तैयारियाँ की जा रही हैं रामधुन के साथ हो रही हैं। रामधुन के साथ मिठाइयाँ बनाई जा रही हैं। आलोक शर्मा ने बताया कि ये अपने तरह का अनूठा कार्यक्रम है, जिसमें हर भक्त राम राम की ध्वनि के साथ लगातार राम के काम में लगा हुआ है। कार्यक्रम की खास बात ये रहेगी कि किन्नर समाज को भी सम्मिलित किया जाएगा, उन्हें आमंत्रण दिया जाएगा।
लहर है। हमारे भगवान, हमारे आराध्य मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम चार सौ छियानवे वर्षों के बाद अपने घर में विराजमान हो रहे हैं, अपने अयोध्या में विराजमान हो रहे हैं। पूरा देशवासी, पूरा भारतवासी में खुशी की लहर है। हम भोपाल में, जो madhya pradesh की राजधानी है, यहाँ के पुराने भोपाल के भवानी चौक प्रांगण में सभी भक्तगण मिलकर 101 प्रकार की मिठाइयाँ, 56 प्रकार के व्यंजन नहीं है, 101 प्रकार की मिठाइयाँ हम कल सजा रहे हैं। कल सुंदरकांड का पाठ होगा, हनुमान चालीसा होंगी, 3 घंटे लगातार आतिशबाजी होने वाली है। बाहर से हमने बैंड मंगाया, बैंड अपनी राम में भजनों की प्रस्तुति देंगे। बाहर से हमारे कलाकार आ रहे हैं, सारे गामा के कलाकार हैं, वे अपने भजनों की प्रस्तुति देंगे। बाहर से जो हमारे कलाकार आ रहे हैं वे अपने मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम ने जो आदर्श प्रस्तुत किए हैं उस पर अपनी नाटिका का मंचन भी करेंगे। सभी पूरे पुराने भोपाल को सजाया गया है, झंडियाँ लगाई गई हैं, तोरण द्वार लगाए गए। कल हमने मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम का जो मंदिर बना है उसकी कृति भी यहाँ पे लगाई है। वहाँ पे दीप भी लगाए जाएंगे और सभी लोग मिलजुल कर एक ऐतिहासिक क्षण के हम लोग साक्षी बनने वाले हैं। वो कल ये कार्यक्रम होगा। सभी भोपाल वासियों से मैं निवेदन करता हूं कि भवानी चौक सोमवार पर ये कार्यक्रम सात बजे से रात को ग्यारह बजे तक चलेगा। इस कार्यक्रम में हिस्सा लें। बाईस तारीख को मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम की अयोध्या में देश के सभी प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी प्राण प्रतिष्ठा करने वाले हैं, इसलिए सभी लोग इससे लाइव जुड़ें, अपने घर पे दीपक लगाएं, पूजन अर्चन करें और अपनी आने वाली जो नई पीढ़ी को मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जो हमारे आदर्श हैं, हमारे प्राण हैं, हमारी धरोहर है, इस देश की संस्कृति है, इस देश और दुनिया के कण-कण में राम बसे हुए हैं, इस देश की हवा में राम बसे हुए हैं, इस देश के धरा के पानी के अंदर राम बसे हुए हैं। हम सब लोग उनका स्मरण।
भाई साहब इसमें किन्नरों को भी आमंत्रित किया गया है किन्नर।
देखिए, अभी मैं यहाँ से जा रहा हूँ, उनकी भी सूचना मिली है। रामचरितमानस में हमारे किन्नरों का भी उल्लेख मिलता है। मैं कहूँगा कि वे भी आएँ और वे भी हनुमान चालीसा का पाठ करें। सब लोग मिलजुल कर जय श्री राम, जय जय श्री राम का मंत्र यहाँ के ऊपर करेंगे। कल पूरा भोपाल, पूरा madhya pradesh राममय होगा।